अब आप सोच सकते हैं कि इन नोटों को देख कर भले ही मुड़े तुड़े क्यों ना हूँ अजनभी पर क्या गुजरी होगी अर्थात रैट ट्रैप सेलर जो है उसने कभी इतना पैसा तो देखा नहीं था अचानक दस-दस के तीन नोट उसको दिखाये जाते हैं क्या हुआ होगा वाट मस्ट हैफ गॉन इंटी दे माइंड रैट ट्रैप सेलर एक तो उसे बड़ा जीब लग रहा था अविश्वस नहीं लग रहा था ये कहानी सुनकर कि गाय के दूद के बल पर मेरी इतनी कमाई हो पर मिला मेरे साथ ताश खेला और मुझे कहानी भी सुना रहा है तंबाखो भी दिया बड़ा जीब लग रहा था और उपर से यहां दिस मैन ओनर इस शोईंग हिम थ्री नोट्स अफ 10 10 क्रोनर इच क्या हुआ होगा the next day well after that the showing the notes he held up before the eyes of his guest उसकी आख के सामने वो नोट को दिखाया nodding knowingly sir hilाया and then stuffed them back into the pouch to stuff back to stuff मतलब डाल देना stuff मतलब भर देना don't stuff your mouth with too much food अपने मूँ में खूब जादा खाना मत भकोसो stuff करना मतलब भकोसना भर देना don't stuff your suitcase with lot of things अपने suitcase को बहुत सारी चीज़ों सामत भरो ठूसो मत stuff करना मतलब ठूस देना भर देना भकोस देना so what he did nodding knowingly nod किया सिरहलाना सिरहलाया देखा ये note and then और उसके बाद he stuffed them back into the pouch वापस pouch में उसको भर दिया देखा के वापस उसको डाल दिया चमड़े के bag में ठीक रात हो जाती है ये लोग सोते हैं bedtime में ताश खतम हुआ और ताश के बाद ये बादचीत हुई और इसने वो kroner दिखाया खिड़की पे वापस टांग दिया होगा और ये लोग सोने चले गए the next day both men got up in good season दोनों बड़े अच्छे mood में उठे host जो था वो इसलिए अच्छे mood में कि रात में कोई इसके साथ बात तो करने के लिए आया रात में ताश भी खेला रात में अपनी कहानी किसे भी सुनाया तो उसको भी अच्छी नींद आई और गेश जो था रात ट्राप शेलर उसको तो अच्छी नींद आईगी ही he had every reason to have good sleep because he had his stomach full he had tobacco he was given proper care porridge proper bed and enough heat for him to sleep happily so both of them got up in good season अच्छे तरीके से सुबह उठे the crofter was in a hurry to milk his cow यह जो crofter था जो iron smith worker work में काम करता था iron work में यानि guest नहीं host old man वो सुबह सुबह हर बढ़ाने लगा थोड़ा सा थोड़ा जल्दी में दिखा क्यों क्योंकि इस अपने cow को का दूद दूहना था to milk his cow milk मने दूद और to milk मने दूद दूहना in the village if you go in the morning you will find lot of people milking the cow milking the cow तो बहुत चलों को आप देखोगे सुबह गाओं में गाय का दूद निकलते हुए so milking the cow so the cropter was in a hurry to milk his cow क्योंकि गाय का एक समय होता है दूद देने का यदि समय में बदलाओ हो जाता है तो दिक्कत होती है the cow may not give milk और गाय दूद नहीं देगी उस दिन तो इसका जो पैसा हो मारा जाएगा क्योंकि क्रीमरी में दूद नहीं दे पाएगा and the other man probably thought he should not stay in bed when he had when the head of the house had gotten up एक और जो host था वो जल्दी में था क्योंकि इसको गाय का दूद दूद दूहना था तो दूसरी और अजनभी जो था महमान जो था the other man probably संभवता उसने सोचा कि he should not stay in the bed कि वो भी अब बिस्तर से उठ जाए वो अब बिस्तर में न रहे क्यों? क्योंकि जो घर का मालिक है वो अब उठ गया है head of the house had gotten up जब घर का मालिक उठ गया है देखिए एक गरीब आदमी की भी कितनी अच्छी सोच है संस्कार की बात है he had that feeling कि नहीं भी जब घर का मालिक उठ गया है तो अब मैं भी उठ जाओ जद देखिए उसको भी नीद आरी थी बड़ा अच्छा लग रहा था और चाहता तो शाहद और लंबा सो सकता था लेकर उसने देखा कि जो ओनर है वो उठ गया है और उठा क्यों था गाय को दूने के लिए जो कि उसका एक समय होता तो उसने सुचा कि जब वो उठ गया है वन ही इस गट अप वन ही इस नो और इन बेड why should I lie in the bed lie on the bed I must get up now so he got up they left the cottage at the same time दोनो ही एक साथ cottage से निकले ताला लगा दिया और दोनो निकल गया they left cottage at the same time the croftar locked the door and put the key in his pocket जो owner था, croftar था iron work में जो काम कर रहा था बुड़ा हो गया था उसने ताला लगाया और चावी अपने जेब में रखी और चला गया the man with the rat trap said goodbye और यह जो rat trap वाला आजमी था इसने उसको bye bye कहा और thank you कहा and there upon each went his own way there upon उसके बाद there upon मतलब उसके बाद और उसके बाद दोनो अपने अपने रास्ते चलेगा तो इसमें क्या interesting बात है what is there to be so interesting but yes story is very interesting this is just the beginning of the story now what happens both get up get ready go out of the house gate is locked, house is locked key is kept by the owner and he goes his way while rat trap seller goes the other way अपनी अपनी दिशा में निकल गया उसने उसको धनवाद भी दिया इतनी कट सी थी उसमें इतनी सभिता थी उसमें इतनी समझ थी उसमें कि उसको धनवाद भी दिया there upon मतलब उसके बाद each went his own way but half an hour later आदे घंटे बाद the rat trap peddler stood again before the door rat trap peddler rat trap बेचने वाला peddler मतलब जो घूम घूम कैसा बेचते हैं सामान उन्हें peddler कहते हैं to pedal मतलब cycle का pedal करते हैं हम लो pedal your cycle fast peddler मतलब घूम घूम के जो बेचते हैं drug peddler is a very common word drug peddler जो लोग drugs बेचते हैं नशे की चीज जो बेचते हैं drug peddlers are big criminals for the society drug peddler जो हैं समाज के लिए जाने की कोशिश नहीं की कैसे करता ताला लगा था चावी तो क्रोफ्टर के पास थी ओनर के पास थी वो जो चला गया था तो अभी क्या करता यहां पे खड़ा था और कुछ तो दिमाग में हो रहा था जोड करना मारना जोड से मुक्का मारा पेन मतलब काच का जो ग्लास लगा हुआ था दग्लास विंडो पेन में उसको कहते हैं पेन एक टुकडे को एक पेन कहते हैं ग्लास तो फॉड़ा था पेन टूट किया अंदर घूचने की कोशिष नहीं की उसने ताले लगा था तो क्या करता है? काच को तोडता है He only went up to the window Smashed a pain Stuck in his hand और अपना हाथ अंदर डालता है To stick मतलब डालना You stick to your words तुम अपने शब्दों पर अडे रहो अडिक रहो वो तो अलग शब्द है You stick The gum is sticking The gum is not sticking Chipkaan नही रहा है Gum मतलब To stick करना मतलब Chipkaan He stuck his hand उसने अंदर हाथ डाला काँच तूड़िया था तूटे हुए काँच अंदर हाथ डाला और क्या किया होगा What did he do Stuck in his hand And got hold of the pouch With 30 kroner और उसके हाथ में वो चम्ड़े का बैग आ गया जिसमें 30 kroner रखे हुए थे जिसे रात में owner ने दिखाया था उसकी नजर उस बैग पर पड़ गई था रात में उसका दिमाग घूम गया 30 kroner का लालच इसके मन में आ गया और इसलिए वो वापस आता है अदे खंटे बाद दर्वाजा बंद देखता है स्वाभाविक था उसको मालूम था कि दर्वाजा बंद रहेगा और वो चाहता भी था कि दर्वाजा बंद रहे ताकि मैं कांच तोड़ू और जो खिड़की में रखा हुआ जो है पैसा उसके ले लूँ वो old man जो था इट वो रादर very sorry about the old man that he trusted this fellow उसने इसको बड़ी अजीब बात थी कि इस old man ने rat trap seller को विश्वास किया इतना विश्वास किया कि अपनी राम कहां नहीं पूरी बता दिये और तो और उसने कहां पैसा रखा ये भी बता दिया और वापस इसी जगह पे रख दिया इसके दिमाग में वो पैसा था stuck his hand and got hold of pouch with the 30 kroner he took the money and thrust it into his own pocket उसने वो पैसा निकाला thrust it into his own pocket अपनी जेब में डाल दिया thrust करना मतलब फ़ड़ा जोड दे के डालना अंदर तक हाथ पहुंचाया ताकि वो पैसा गिर न जाया ये सुनिश्चित करने के लिए कि पैसा गिरना जाया न अंदर तक हाथ दबाव बनाया he thrust his hand after smashing the pain stuck his hand took out the bag took out the money thrust the money in his pocket and put the bag back then he hung the leather pouch very carefully back in its place बड़ी सावधानी से उसने वे चम्डे के बैक को उसी जगह पर वापस रख दिया and went away और फिर चला गया अर्थाथ उसने एक चोरी की को उसने विश्वात घाद भी किया इतने विश्वास से ओनर ने रखा था धोगा दिया ओनर स्वैम भी कोई अमीर नहीं था पूरे मेहनत की कमाई उसकी लेके चलते बना बट आगे क्या होता है वो देखेंगे फिलहाल what you should know is that he put the money in his pocket put the bag at its place exactly the same way as it was before and went away निकल गया तो अब आप समझ सकते हैं कि किसी को भी गोपनी बतें बताना कितना महंगा पड़ सकता है खाना पीना दो आराम के लिए किसी को आपने सुविधा दी लेकिन एक अंजाने व्यक्ति को अपनी सारी बातें आप बता रहे हैं so that's not proper and you know how rat trap seller took advantage of it कैसे उसने उसका फायदा लिया साथ ही समरिद के दिनों में अच्छे दिनों में ये जो आदमी था host, owner, crofter अर्थाज, crofter मतला बाड़े वाला iron works में वो एक बाड़े वाला था जमीन पे काम कर चुका था तो इसलिए उसको कुछ आइडिया भी था गाय वगर रखने का और साथ ही और विचारा खुले दिल का था जैसे जैसे वो चलता गया with the money in his pocket अपनी जेब में पैसा रखके जैसे जैसे वो आगे बढ़ता गया he felt quite pleased with his smartness अपने smartness से बड़ा खुश था वो smart होना मतलब उनी चालाकी से और क्या चालाकी थी कि उसकी नजर थी कि वहाँ पर थैली वापस रख दिया है और उसने सोच भी लिया होगा राज भर में कि उसको कैसे तोडूँगा और इसलिए शायद उसने फुर्ती-फुर्ती में ताकि ओनर को शक ना हो उसी के साथ बाहर भी चला गया बोले नहीं बस चलता हूँ निकलता हूँ और निकल भी गया so he felt quite pleased with his smartness और अपने smartness पे खुश भी था कि देखो मैंने कैसे उसको बेकुब बनाया किसको ओनर को ओनर आएगा बैक देखेगा पैसा गया समझ में नहीं आएगा he realized of course that at first he dare not continue on the public highway he realized उसने महसूस किया कि पहली बात तो ये he dare not continue on the public highway to dare करना मतलब साहस दिखाना कि वो जो सडक है जिस पे वो चल रहा है उस पर लगातार चलना का साहस न दिखाए क्यों इसका मतलब क्या दिशा बदल लो कहीं और कट लो जिसे हम बोलते हैं सामाने भाज़ों में क्योंकि उस रोड पे चल रहा हो कहीं owner वापस आएगा पैसा नहीं मिलेगा तो खुझते खुझते इसी रोड पे तो आएगा वो I dare not walk on this road, I dare not continue on this road, you dare not talk to me, तुम मुझसे बात करने की हिम्मत मत करो You dare not go against my order, मेरे आदेह के खिलाफ जाने की हिम्मत मत करो Dare, this man is very daring, ये आजमी जो है बहुत दुशाहस वाला आजमी है Very daring, daring मतलब दुशाहसी So he realized, of course, मतलब बिलकुल सही That at first, he dare not continue on the public highway But must turn off the road into the woods और इस सड़क से उतर जाए, off the road, off मने मतलब कहा जहाँ अलग होते हैं, इस सड़क से अलग हो जाए, O, double F, off जहाँ आता है उसमें separation, अलग होने की बात आती है तो उसने कहा ये सड़क से अलग हो जाओ, और वो अलग हो गया, और कहाँ चला गया into the woods, woods मने जंगल, W, O, D, S, woods मने जंगल याद रखें, केवल wood मने लकडी, और woods मने जंगल तो बस, but must turn off, वो मुड़ जाना चाहिए, कहाँ, जंगल में मुड़ जाना चाहिए वो मुड़ गया, during the first hour, this called him no difficulty पहले एक घंटे, जब वो जंगल में चला, उसे कोई तकलीफ नहीं हुए अभी देखी, बात सुबह की हो रही है, दिन की, क्योंकि सुबह सुबह, दोनों अपने अपने रास्ते निकल जाते हैं ओनर भी और rat trap seller भी, और आदे घंटे बाद ये वापस आता है, पैसा चुराता है तो सुबह का ही समय है, दिन का है, उजाला है, उस समय जंगल में घुज गया और ये कार देड़ घंटा जंगल में चला तो कोई दिक्कत नहीं, it caused him no difficulty, कोई कठनाई नहीं हुए during the first one hour, later in the day, it became worse, later मने बाद में, जब दिन धलने लगा, तो स्थिति कुछ खराब हुई वर्स मने खराब, किस से बना है, वर्स्ट नहीं है, second form है, bad, worse, वर्स्ट, स्थिति कुछ खराब हो गई later in the day, इस्थिति कुछ खराब हो गई, for it was a big and confusing forest, which he had not gotten into चोंकि अब वो एक ऐसे जंगल में घुज गया था, he had gone into a forest, which was very big, which was very dense, which was confusing समझ में, confused हो गया वो, कि मैं कहां भटक गया, एक घंटे तक वो चलते रहा, main road से उतर के जंगल की सड़कों में, पकड़ अंडियों में, जंगल है घना जंगल, एक घंटे तक कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन शाम दलते धलते थोड़ी इसको चिंता हो गई, रास्ता भटक It was a big and confusing forest, जिसके अंदर वो गलती से घुश गया था, अब तो घुश तो गया, He tried to be sure to walk in a definite direction, शुनिश्चित करने के लिए, to be sure मतलब शुनिश्चित करने के लिए To be sure मतलब शुनिश्चित करने के लिए, तो उसने कोशिश की कि वो एक निर्दित, एक निश्चित दिशा में चलता रहे, ताकि कम से कम दिशा ग्यान के बल पर वो सही जगह तो पहुँच जाए, खुली जगह तो पहुँच जाए So he walked into a definite direction, but the paths twisted back and forth so strangely, strangely मतलब बड़ा अजीब तरीके से, twisted मतलब मुड़ना, तेड़ा मिड़ा होना, उसने कोश उसने तै किया कि मैं अब एक भाईया, एक ही दिशा में चलू मैं, ऐसा उसने तै किया और चलते रहा, लेकिन क्या देखता है, कि वो जो रास्ता है, पाथ है वो स्वैम गोल मुटो, घुमाओदार है, गोल मुल है, twisted है, तोड़ मुड़ है उसमें, कभी इस दिशा में जा रहा, कभी इस दिशा बदल रही है, उसकी कभी इस दिशा में जा रहा, तो और परेशान हो गया, जंगल में तो ऐसी रास्ते होते हैं, जंगल के रास्तों को पगडंडियां तो इसलिए कहते हैं, पेड़ों के बीच-बीच से पगडंडियां बनी रहते हैं, कभी फिर मुड़ आते हैं, कभी इदर नदी नाले, छोटे, पत्था, पहाड़ों, चट्टाने के कारण रास्ते बदलते रहते हैं, So, it was very strange, he walked and walked without coming to an end of the woods, वो चलता रहा चलता रहा और यहां जंगल खतम ही नहीं हो रहा था, Walked and walked Without coming to an end Of the woods And finally he realized That he had only been walking around In the same part of the forest और अन्त में उसने महसूस किया कि भाईया मैं तो घूमते घूमते लगातार इतनी देर से उसी जगह पे घूम रहूँ उसने कुछ देखा होगा लैंड मार्क किसी चीज पर उसकी निजर पड़ी होगी कई घंटे तक घूमने के बाद भटकने के बाद घूम के वहीं वापस आ गया So finally he realized That he had only been walking around In the same part of the forest जंगल के उसी हिस्से में वह घूम रहा था उस घुमाओदार चकर में सडक में भूल भुलिया में भटक गया था परिशान हो गया All at once He recalled his thoughts All at once फिर कुल मिला कर उसने परानी बात कुछ याद करने की कोशिश की He recalled his thoughts अपनी विचार को याद किया About the world and the rat trap उसको याद आया कि वो दुनिया rat trap है और ये है और वो है उसके बारे में मैंने क्या सोचा था वो उसको याद आने लगा जहां पर He recalled his thoughts About the world and the rat trap उसने क्या सोचा था दुनिया के बारे में कि ये दुनिया भी एक rat trap है लालच में लोग यहाँ हैं और भटक रहे हैं अपने लक्ष से अब उसको लगा वही है मैं भी ऐसे फंच गया इसी लालच में मैं भी जंगल में आ गया और जंगल में फंच गया हूँ अब भटक गया हूँ now his own turn had come अब मेरा भी turn आ गया अभी तक तो मैं सोच रहा था कि मैं दुनिया के ट्रैप में नहीं हूँ दुनिया के माया जाल में नहीं हूँ अब यहां तो मैं भी फंच गया मेरा भी नंबर लग गया इवन आ है बीन ट्रैप नाओ I do not know where is the end I do not know when the क्या मैं जंगल में मर जाओंगा बहुत दुनिया भर की बाते हों इसके मन में आने लगे He had let himself to be fooled by a bait He had let himself to be fooled by a bait एक bait ने उसे बेवकूब बना दिया एक bait के जहांसे में वो आ गया जहांसे में आ जाना To let oneself be fooled मतलब जहांसे में आ जाना किसके जहांसे में एक bait के जहांसे में और bait क्या था वही तीस क्रोनर का लालच वो तीस क्रोनर के चक्कर में ही तो मैं जंगल की और भागा और भटक गया यही लालच अब मुझे यहां डुबा देगा अब मेरा भी अब उसका भी समय आ गया अब मैं भी इसमें फंस गया he had let himself be fooled by bait वो स्वैम अब जहांसे में अपने को डाल दिया and had been caught और पकड़ा जिया किसमें? किसी के द्वारा नहीं जहांसे में पकड़ा जिया जाल में फंस गया कौन से जाल में? जंगल के और जंगल के अलावा पैसे का जाल तीस क्रोनर का लालच उसने जो लोब था उसको संवरण नहीं कर सका पैसा चुरा लिया और कहीं पकड़ा न जा इसलिए में रोट से हटके जंगल के और चला गया शुरू में कोई दिक्कत नहीं हुए इसे लेकिन बाद में भटक गया और ऐसा भटका कि car after few hours of walking walking and walking he found himself in the same place where he was there a few hours ago the whole forest with its trunks and branches its thickets and fallen locks closed in upon him यह पूरा जो जंगल था जिसके इतने मोटे मोटे तने थे जिसकी इतनी सारी शाखाएं थी इतना घना था और लकडी के जो बड़े-बड़े तने टूटे हुए पड़े थे वो मानों उसके उपर अब गिर रहे थे उसको लग रहा था ये सब मेरो उपर आ रहा है उचे-उचे पेड़ The whole forest with its trunks, trunks मने तने and branches It's thickets, thickets मतलब क्या होता है? छोटे-छोटे पेड़ों का बड़ा घना घंड़ अगरे जो होता है And fallen log, log मतलब लकडी का बड़ा मोटा टुकड़ा, तने, कटे हुए तने Closed in upon him like an impenetrable prison वो उसके उपर हावी हो रहे थे, impenetrable अभेद्य अभेद्य जेल की तरह उसे लग रहा सा ये जो सारे पेड़ दिख रहे थे, ऊपर जंगल, चारों तरफ जंगल, लकडी पड़ी हुई घना जंगल, अब उसे एक जेल लगने लगा ऐसा जेल, जिसे अभेदा नहीं जा सकता impenetrable अभेद्य एक अभेद्य जेल जैसा डगनेगा from which he could never escape to escape मतलब बच निकलना, भाग निकलना उसे लगा, अब भी मैं ऐसी जगह में आ गया हूँ ऐसे अभेद्य जेल में आ गया हूँ जिसको मैं भेद्य नहीं सकता और अब ऐसा लगता है कि अब मैं यहां से बच नहीं पाऊंगा भाग नहीं पाऊंगा, निकल नहीं पाऊंगा to escape to run away तो अब यहां से मैं भाग नहीं पाऊंगा कितना निराश हो गया and he thought कि like a rat I am also trapped now एक चुहे की तरह मैं भी यहां के माया जाल में फंच गया और इसका परणाम कि अब यह जंगल में मैं भटक गया हूँ It was late in December यह घटना कप की है December की वो भी December के अंतिम दिनों की Late in December मतलब December के आखरी दिनों की Darkness was already descending over the forest अंदकार वैसे ही पहले उतरने लगा था जंगल में Descend करना मतलब उतरना Ascend करना मतलब चढ़ना Descend करना मतलब उतरना Why are your marks in physics for the whole year are in descending order Ascending order Ascend मतलब चढ़ना A S C E N D Or D E S C N D मतलब उतरना उतार होना So darkness जो थी अंदकार जो था वो अब उतार पर था अर्था जंगल में अब अंधेरा च्छाने लग रहा था रात होने जा रही थी December की ठंड थी अब साथ होना में रहा हम ईंग की अंगा साथ होना